हलो दोस्तों मैं विकास परजापत पत्तिका एंट्रेटेन्मेंट के शो फिल्मी दंगल में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे फिलम फेर 2020 को लेकर जी हां पिछले दिलों से सोचल मीडिया में हेस्टेक बाइकार फिलम फेर आवार्स 2020 का ट्रेंट चल रहा है जी हां सो विकास जी सोचल मीडिया यानि की ट्विटर पर हैस्टेक बाइकार फिलम फेर आवार्स 2020 हैस्टेक जो ऐ खूब ट्रेंट कर रहा है जी है कुछ लोग जो है इसकी अलोसना ही करना है कि लोगों का कहना ही कि ये शोग पहले से फिक्स था लोगों का कहना है कि ये आवार्स तो पहले से फिक्स था, लेकिन ऐसा नहीं. मेरा लियांतर मादना है, फिला फेर अवार्स चो रहे उनी मुवीज को मिलते हैं, जो अच्छी पारफ़ों करती है, जिनकी कहानी लोग के दिलों को छूती है. जैसे मान लोग गली बोई है, गली बोई को तेरा आवार्स में रहे हैं, तो लोग इस बात को लेकर के नाराज हैं कि गली बोई को ही अकेली को तेरा आवार्स में रहे हैं, तो मेरा मानना है कि गली बोई इस आवार्स की हरंदार है, मतलब ये एक ऐसे सक्स की कहानी है, जो फ इसकी कहानी रैपर्स के ओपर है, जो गलियों ने गाने वाले स्टेस तब कैसे पॉंचते हैं, उनको क्या-क्या संगस करने पड़ते हैं रैंबीर ने जो है रैपर्स का थोड़ा पेखूली निवाए बिल्कुम। आलिया वट का एक्टिव तो शांदाथ है भी। और सबसे बड़ी बात यह है कि गली बोई को ओस्कर में नुमिनेशन दिला था, बिल्कुम। अगर गली बोई को ओस्कर में नुमिनेशन मिला है तो यह जाहिर सी बात है कि यह मूवी अच्छी है। अगर दूसरी इसके कंपिटिशन में कोई मूवी होती तो उसका भी उसकर में नुमिनेशन होता। फिर अगर उसको अवाड नहीं मिलता तो यह बात कुछ मायम में सहीं कहीं जा सकती है। लेकिन अब आप देख लीजिए। हर प्रिड में इस मूवी में अच्छा किया है। लोग तो यह भी कह रहे हैं कि इसकी जूरी में जो है तरण जुवा है। अस्वनी एगर है। परां जॉयाकतर है। कि इन लोगों के और भी कई सदस्ने है। इन लोगों के इंटरफेर की वज़े से मतलब जो है। ऐसा हुआ है। लेकिन ऐसा नहीं। तेरा आवार्स प्राप्त करना को छोटी वाल है। और अकेली गरीगोई को ही आवार्स नहीं लेए। अदर फिल्मों को भी अवार्स नहीं लेए। आईस्मान खुराना की फिल्म पंटीगल पंदार को भी अवार जोंह में। वाइपी चक्की बाबडे की बेटी अनन्या बाबडे को भी बेस्डेवी अवार्स का अवार्स नहीं। और भी कई लोगों को बेस्ट एक्टर्स, डाइरेक्टर्स, सॉंग्स, राइटर्स, इनके आवार्ड दे लिए यह ज़रूर होता है कि किसी भी आवार्ड समारों के बाद, उसके अच्छे और बुरे क्यूस्टन जो है, सामने काते हैं, बिल्कुछ है, क्यों जो चीज अच् अच्छाई दोनों ही होती है, हार परकार की दुनिया है, बाकि आवार्ड शो तो उसी को मिलता है, जो अगला स्वाल आपका यह है, कि जैसे सोचल मुर्या में चलव रहा है कि कयांजोर, बोलीवुड का बोश है, मतलब हर कोई मतलब इनको नहराज देखना में चाहता है, म बहुत महंगा पर सकता है, अपकरन देसे ही, एक उदान के लेट तो देसे ही कि मौर होता है कि पानी में लेकर मंगरमस्य काई को बेर, अच्छी दाकर उनकी, और भी जैचे जो याक्तिर करा नाम बताए आपने, तो लोग कहते हैं, उनको खुश करने के लिए आवार दिये और वार्स करीजे जाने हैं, यह होता है, कई वार सामने आजाा है। लेकिन मेरा मानना यह है कि ज्यादातर यह सही होता है। ऐसे तो मतलब जैसे लगा लो अभी आपके उसकर में जो है दत्चन कौर घ़ूड़ाई पारसाइट को मिला है, उसको उसकर मिला है। अभी तरह तरह की परतिक्रियां देखने को मिल रही है कि यह फिल्म पगानी फिल्म की copyright है मिल्कुल भी हाले में सामने हैं जो लेकिन यह क्या यह यह भी तभी बात सामने हाई तब उन्होंने अवास का प्रात कर लिया उससे पहले खांग गए थे, copyright वार मिलने के बाद उसके negative positive सभी प्रतिक्रिया सामने आते हैं नो डाउट करन जोवर बॉलीबोर का बहुत बड़ा नाम है लोग कह रहे हैं कि करन जोवर को कोई नाराज नहीं करना चाहता और इसलिए रणवीर और दीपिका खोपूस करने की ग« कली बट को अवार्ड्ड ड्नायको भिलाए लेकिन अधर की स्टाज को जो अवार्ड मिले हैं कि इसलिए उनके वी कुई बोसर गोकोश करने में यह अवार्ड लिए 002 ऐसा नहीं है, जिस फिलम की स्क्रिप्ट अच्छी होती है, जिस अभी नितर की एक्टिंग अच्छी होती है, उनको अवार्ड मेंट है.